ASSALAM O ALAIKUM dear students, welcome to Muhammad Wahhab Mirza YouTube channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है इंपॉर्टेंट sentence completion MCQ। आज की इस वीडियो में हम फर्स्ट 25 sentence completion के MCQ दे-, देखेंगे और रिमेनिंग 25 इंशाल्लाह पार्ट 2 में डिस्कस करेंगे। तो चलें देख लेते हैं MCQ number 1 of most important sentence completion MCQ। तो फर्स्ट MCQ में कहा गया है the teacher ordered Ali to leave the room and dash him to the dash him to return. Teacher ने अली को ऑर्डर दिया कि वो कमरे से चले जाए and dash him to return, और उसे क्या करने का कहा, उसे, उसे वापसी आने से मना कर दिया। And dash him to return, और मना करने के लिए हम इंग्लिश में वर्ड यूज़ करते हैं फॉरबेड। ये सेकंड फॉर्म है फॉरबिड की, सेकंड फॉर्म होती है फॉरबिड की फॉरबेड। चूँकि यहाँ पे पीछे past, past, past sentence use हुआ है तो आगे भी हम पास्ट सेंटेंस को यूज़ करके सेकंड फॉर्म यूज़ करेंगे फॉरबिड की, जो कि है फॉरबेड। सो 1 का करेक्ट ऑप्शन बनेगा हमारे पास चार्ली फॉरबेड। 2 देखते हैं authority dash when it is not supported by the moral purity of its user. कहा गया है कि अथॉरिटी को क्या होता है जब इसे इस्तेमाल करने वाले की अखलाकी पाकीज़गी की अहमियत नहीं होती। सो, जब अथॉरिटी को इस्तेमाल करने वाले की अखलाकी पाकीज़गी नहीं होती तो अथॉरिटी टूट फूट जाती है, तबाह बर्बादी का शिकार हो जाती है। तो इसके लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे बीटा क्रम्बल्स का। 2 के लिए करेक्ट ऑप्शन है beta crumbles. Authority crumbles when it is not supported by the moral purity of its users. 3 देखते हैं he was in trouble because he did not dash the instructions. वो मुश्किल में था क्योंकि उसने हदायत फॉलो नहीं थी की। सो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हम मार्क करेंगे alpha, follow, he did not follow the instructions. 3 का करेक्ट ऑप्शन है अल्फा। 4 देखते हैं you must do an ID degree if you want to have a career in. कहा गया कि आपको आईडी डिग्री करनी चाहिए अगर आप करियर परस्यू करना चाहते हैं कौन सी फील्ड का, फ्रीलांसिंग का। तो फ्रीलांसिंग के साथ हम आर्टिकल यूज़ करेंगे दी का। सो करेक्ट ऑप्शन हम मार्क करेंगे delta, the freelancing if you want to have a career in the freelancing. 4 का करेक्ट ऑप्शन है डेल्टा। 5 देखते हैं string instrument can be in, can be dash in many ways. Can be के बाद आपको पता है हम third form of verb use करते हैं। सो यहाँ पे थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आपको चार-, चार्ली ऑप्शन में नजर आ रही है प्लेड। सो 5 का करेक्ट ऑप्शन है Charlie played. It is our duty to make our dash ones happy. यहाँ पे आपने करेक्ट ईडियम पुट करना है। सिंपल आपने सारे ईडियम्स को एक बार रीड कर लेना है और आपने उनको जस्ट मेमोराइज कर लेना है। तो इसके लिए करेक्ट ईडियम जो बनता है वो डेल्टा ऑप्शन में है near and dear. Near and dear का मतलब होता है रिलेटिव्स, रिलेटिव्स जो करीबी हो हमारे, उनको हम कहते हैं नियर एंड डियर। सो 6 के लिए करेक्ट ईडियम है delta option, near and dear.
Abbas is being dash a hero for saving a young child from drowning. Abbas को एक बच्चे को डूबने से बचाने की वजह से एक हीरो के तौर पर जाना जा रहा है। सो, इसके लिए हम करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे सेवन के लिए चार्ली, जिसमें लिखा गया है हेल्ड, उसको जाना जा रहा है एक हीरो के तौर पर। सो सेवन के लिए करेक्ट ऑप्शन है Charlie, Abbas is being hailed. Some mushrooms look dash but are in fact poisonous. जब भी बट का आपके पास आपको बट का वर्ड नज़र आए तो मतलब है कि दो जो भी आपके पास सेंटेंस कंबाइन हो रहे हैं, मिल रहे हैं, तो एक में उसका दूसरे का ऑपोजिट होगा। सो आगे का गया मशरूम जो है पॉइजनस हैं, लेकिन पहले उससे पहले क्या गया है, सम मशरूम्स लुक इनोकुअस। इनोकुअस का मतलब होता है बेज़रर या गैर नुकसान या जो पॉइजनस ना हो, जहरीली ना हो। तो some mushrooms look innocuous but are in fact poisonous. कहा गया कि कुछ मशरूम जो हैं वो गैर नुकसानदा नज़र आती हैं या लगती हैं, लेकिन हकीकत में वो जहरीली होती हैं। एट के लिए करेक्ट ऑप्शन है डेल्टा। नाइन देखते हैं, the dash burst and the valley was flooded. इसके लिए करेक्ट ऑप्शन बनता है beta, the dam burst and the valley was flooded. A child should not be dash as being either very shy or over aggressive. कहा गया है कि एक बच्चे को हमें किस वजह से, ए, एक बच्चे को हमें ज़्यादा जो है शाय शर्मीला या उसको अग्रेसिव होने की वजह से क्या नहीं करना चाहिए। तो एक बच्चे को हमें कैटेगराइज नहीं करना चाहिए कि वो ज़्यादा शर्मीला है या वो अग्रेसिव है। तो इस वजह इसके लिए करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे alpha, a child should not be categorized as being either very shy or over aggressive. Ten के लिए करेक्ट ऑप्शन है alpha. In a eight, eighth century, Japan people who dash wasteland were rewarded with official ranks as part of an effort to overcome dash the shortage of dash fields. So कहा गया कि एटीन सेंचुरी में जापान के जो पीपल थे, जो रिक्लेम्ड, हु रिक्लेम्ड, जिन्होंने दावा किया wasteland were rewarded with official ranks, उनको ऑफिशियल रैंक्स दिए गए as part of their effort. उन्होंने जो एफर्ट्स की थी शॉर्टेज ऑफ फूड उसको ओवरकम करने के लिए उन्होंने अपनी जो दावा किया था काश्तकारी की ज़मीन के लिए, उनको ऑफिशियल रैंक्स उनको नवाजा गया, उनको दाद तहसीन पेश की गई। सो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन बनेगा हमारे पास delta, people who reclaimed wasteland were rewarded with official ranks as a part of effort to overcome the shortage of arable. Arable का मतलब होता है काबिल काश्त ज़मीन। सो इलेवन के लिए करेक्ट ऑप्शन बनता है डेल्टा।
The dash tones of the flute succeeded in dash his tense nerves. कहा गया कि बांसुरी की कौन सी आवाज़ ने उसकी टेंस नर्व्स को कामयाब हो गई क्या करने में। सो, इसके लिए करेक्ट ऑप्शन बनता है हमारे पास ट्वेल्व का delta, the mellifluous, the mellifluous tones of the flute, मतलब बांसुरी की सुरीली आवाज़ succeeded in soothing his tense nerves, बांसुरी की सुरीली आवाज़ उसकी जो टेंस नर्व्स थी उनको आराम या सुकून प्रोवाइड करने में कामयाब हो गई। तो ट्वेल्व के लिए करेक्ट ऑप्शन है delta, mellifluous and soothing. There are certain countries in the world, इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हम मार्क करेंगे beta, where famine, famine is still a serious problem. Thirteen के लिए करेक्ट ऑप्शन है बीटा। इसके अलावा आप दूसरे ऑप्शन देखें डैट या अनलेस, ये नहीं बनेगा क्योंकि पीछे देर है, सो आगे हम यूज़ करेंगे वेयर वाला, ये कम्बिनेशन बनेगा हमारे पास इस सेंटेंस के लिए। थर्टीन का करेक्ट ऑप्शन है beta. He is looking for an engineer, वो एक इंजीनियर की तलाश कर रहा है, किसके लिए, आगे हमने ये बताना है। सो फोर्टीन का करेक्ट ऑप्शन बनता है beta, oh sorry Charlie, who knows, ये डब्ल्यू एच ओ है, बाई मिस्टेक ओ एच लिखा गया है, W H O, who knows both German and English. वो कौन से इंजीनियर को तलाश कर रहा है, वो उस इंजीनियर को तलाश कर रहा है जिसको इंग्लिश और जर्मन दोनों ज़बानें आती हों। सो ही है कौन सा इंजीनियर, सामान इंजीनियर, जब भी हम बात करेंगे इंजीनियर की तलाश कर रहा है कौन सा इंजीनियर, तो कौन के लिए हम लिखेंगे हु, कौन सा हु जिसको ये आती हो जर्मन और इंग्लिश दोनों ज़बानें। फोर्टीन का करेक्ट ऑप्शन है Charlie. She has been working in this bank, वो इस बैंक में काम कर रही है। फिफ्टीन के लिए करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे delta, since she left school. पीछे आपको पता है हैज़ बीन यूज़ हो गया, तो हैज़ बीन आपको पता है हम परफेक्ट कंटिन्यूस सेंटेंस में यूज़ करते हैं, और परफेक्ट कंटिन्यूस सेंटेंस में एक और इंडिकेशन है कि उसमें सिंस या फॉर यूज़ होता है। सो फिफ्टीन के लिए करेक्ट ऑप्शन है डेल्टा, जिसमें सिंस यूज़ हुआ है, since she left school. I am so tired, मैं बहुत ज़्यादा थक, थक गया हूँ, किस वजह से। सिक्सटीन के लिए करेक्ट ऑप्शन है Charlie, that I don't want to walk, मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ इसलिए मैं अभी चलना नहीं चाहता। सिक्सटीन का करेक्ट ऑप्शन है चार्ली। सेवनटीन देखते हैं, सेवनटीन में कहा गया है even a dash glance will reveal the mystery, कहा गया कि यहाँ तक कि हल्की सी सरसरी नज़र भी राज को फाश कर देगी। सो सेवनटीन के लिए करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे बीटा, कर्सरी, जिसका मतलब होता है सरसरी नज़र, हल्की सी भी नज़र। एटीन देखते हैं, to nobody else did not the storm seem, कहा गया कि to nobody else did the storm seem, seem का मतलब होता है देखा गया या नज़र आ रहा है या ऐसा लगता है या फील्स, it seems, इसका मतलब होता है ऐसा लगता है। एटीन के लिए करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे beta, credible.
19 देखते हैं, my friend took his first pay to the bank to dash it in his account. मेरा दोस्त अपनी पहली पे को बैंक में ले गया अपने अकाउंट में क्या करने के लिए, उसमें डिपॉजिट करने के लिए। 19 का करेक्ट ऑप्शन है delta, to the bank to deposit it in his account. He is a person of sound character and dash disposition. वो एक अच्छे किरदार और डैश का मालिक है। तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हमारे पास बनेगा अल्फा एमीएबल। एमीएबल का मतलब होता है मिलनसार। सो सेंटेंस बनेगा he is a person of sound character and amiable disposition, deposition मतलब वो एक अच्छे किरदार और मिलनसार किरदार का मालिक है। 20 का करेक्ट ऑप्शन है अल्फा। 21 देखते हैं, his father in law dash him up in the business. उसके फादर इन लॉ ने उसको उसे कारोबार में लगा दिया। तो उस कारोबार में लगाने के लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे set up. So his father in law set him up in the business. 21 का करेक्ट ऑप्शन है beta. The dash animal was on the look out for food. Wild animal. 22 का करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे Charlie. The wild animal was on the look out for food, मतलब जंगली जानवर खुराक की तलाश में निकला हुआ था। All the employees of the firm are dash to the fortnight holiday. कहा गया कि तमाम एम्प्लॉय जो थे फर्म के उनको फोर्टनाइट हॉलीडेज़ की इजाज़त क्या वो डिज़र्व करते थे, हकदार थे। तो हकदार के लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे beta entitled, means all the employees of the firm are entitled to a fortnight holiday. 23 का करेक्ट ऑप्शन है बीटा। 24 देखते हैं, his parents did not pay dash attention to his studies. उसके पेरेंट्स जो है प्रॉपर अटेंशन उसकी स्टडीज़ पर नहीं कर रहे। सो, इसके लिए 24 के करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे delta, proper attention to his studies. Last MCQ देखते हैं आज की video. The criminal, the criminal seems to have acted in dash with three others. कहा गया है कि जो मुलजिम थे वो ऐसा लगता है कि उन्होंने तीन और लोगों के साथ, तीन लोगों की मिली भगत के साथ ये सारा कार्रवाई या काम सर अंजाम दिया है। तो इसके लिए मिली भगत के लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं कोलूजन का। 25 का करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे beta, collusion. The criminal seems to have acted in collusion with three others. 25 का करेक्ट ऑप्शन है beta. Thank you so much everyone. इसके अलावा remaining 25 sentence completion most important MCQ जो है इंशाल्लाह उनको हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगली वीडियो तक अपने इस होस्ट को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।